तो हर गृहिणी चाहती है कि उनके घर का काम जो है बहुत ही ईजी तरीके से जो है साथ में टाइम भी मिले। तो कुछ ऐसे ही टिप्स एंड tricks लाई हूँ दोस्तों कि जिससे आपका काम तो ईजी होगा, साथ में बहुत सारे बचत भी होगी। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, बहुत ही काम की आज की सारी टिप्स एंड tricks बहुत ही ज़्यादा काम आने वाले हैं। तो कौन सी टिप्स आपको सबसे अच्छा लगेगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा फ्रेंड। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं आज की पहले टिप्स रिलेटेड। अक्सर क्या होता है, चकले तो हम लोग धोने के बाद इस एक जगह रख देते हैं तो वो रह जाती है, बट बेलन जो है ना कभी कभी इधर उधर लुढ़कते रहती है और इधर उधर कहीं भी गिर जाती है कोने में तो हमें पता ही नहीं चलता। तो आप एक ऐसा जगह सेट कर लीजिए जहाँ की आपको बेलन रखना है, आपको वहाँ से बहुत ही ईजी से मिल जाएगा और आप अच्छे से आपको याद भी रहेगा कि हमारा बेलन जो है वहीं पे मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना, फिर यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया एक बॉटल, और बॉटल को आप किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने एक पानी का बॉटल ले लिया, यहाँ पे पीछे मैंने होल्ड कर दिया, इसके आगे का पार्ट मैंने कट कर दिया, इसके मैंने दूसरे ऑर्गेनाइजर बनाया था। अब ये इतना बॉटल बच गया तो यहाँ पे मैंने एक होल कर दिया और यहाँ पे मैंने एक डोरी लगा दी। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने बना लिया इस तरीके से बेलन के लिए एक स्टैंड बना लिया। अब आप इसे कहीं भी किचन में हैंग कर दीजिए और जब भी रोटियाँ बना हो जाए ना तो आप इसी में जाके हैंग करके रखिए, तो आप कभी भी भूलेंगे नहीं और ना ही इधर उधर लुढ़केंगे, ना ही आपके छिप छिपकली वगैरह जो इसमें मुंह लगाएंगे। तो ये आपका बहुत ही अच्छा सा ऑर्गेनाइजर बन के रेडी हो जाता है। कैसा लगा ये टिप्स? इस तरीके से हैंग करके रखते हो ना तो आपके बेलन कभी भी इधर उधर घूम नहीं होंगे, ना ही आपके कॉकरोच मच्छर मक्खी कुछ भी इस पर चढ़ेंगे और आपका जो है हाइजीनिक होने से बच जाएगा। तो आशा करती हूँ ये टिप्स आपको बहुत ही ज़्यादा काम आ सकते हैं। तो हमारी आज की जो अगली टिप्स है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से चूड़ियों से रिलेटेड। अक्सर आप भी चाहते हो ना फ्रेंड्स कि आपकी जो चूड़ियाँ हमेशा इस तरीके से सेट करके मिले और जब भी चाहें आप फटाफट से निकाल के पहन ले। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से जो भी चूड़ियाँ आपको पहननी है या फिर जब भी बाज़ार से लाते हैं ना, इस तरीके से आप सेट बना लीजिए। सेट बनाने के बाद क्या करना है, जब भी आप डब्बे में रखते हो ना तो आप क्या कीजिए, इस तरीके से सेट को जो है एक बड़े से आलपिन में इस तरीके से सेट कर लीजिए, ठीक है। इस तरीके से आप सेट करके कहीं भी रखेंगे ना डब्बे में, तो आपको जो है बार बार जो है सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी चूड़ियाँ हमेशा इस तरीके से सेट ही मिलेगी। जब चाहे कितना भी चूड़ियों की भीड़ में रख दीजिए, ये आपको इतना आपको एक साथ ही मिलेगा। इस तरीके से कर देंगे ना तो आपका आगे आगे दिन के लिए काम जो है बहुत ही ईजी हो जाता है और आपको पहनने टाइम बहुत ही अच्छे से मिल जाएगा। आशा करती हूँ टिप्स एंड tricks आपको अच्छे लगेंगे, यूजफुल लगेंगे। इसी तरीके से बहुत सारी चूड़ियाँ जो है ना आप इस तरीके से करके रख दीजिए। साथ ही साथ आपको जो है पहन साड़ी पहनने के टाइम में आपको आलपिन भी साथ में मिल जाएगा, जो कि हमें खोजनी पड़ती है। तो हमारी आज की जो अगली टिप्स है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से इयरिंग ऑर्गेनाइज करने से रिलेटेड। अक्सर आपने देखा होगा कि हमारे जब भी इयरिंग लाते हैं तो लाते लाते तो बहुत सारे हो जाते हैं, पर जब भी हम लोग पहनने जाते हैं ना तो हमें उसका सेट ही नहीं मिलता, समझ में ही नहीं आता कौन सी किधर है। और हम लोग जो है एक मिलने के बाद दूसरा जो है ऐसे ही खोजते रहते हैं कि दूसरा पेयर हमें कहाँ मिलेगा। यहाँ पे मैंने बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखा है। आप चाहे कितना भी कैसे भी जैसे भी तैसे भी रख देंगे ना आपको भीड़ में भी आपको इसका पेयर मिल जाएगा। ये देखिए मैंने सारे को एक तरीके से पेयर करके रखा है। अब इसे जैसे भी रखेंगे ना, आपको जब भी एक भी उठाएंगे ना, आपको इसका तरीके से पेयर करके मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है फ्रेंड्स, आपको मैं बताती हूँ एक टिप्स एंड tricks बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। देखिए यहाँ पे जब हर जब भी आप इयरिंग खरीदते हो ना, देखते होंगे इसमें किसी ना किसी तरह के होल तो होते ही हैं। तो आपको क्या करना है, दूसरे जो इयरिंग है ना, आपको इसी इयरिंग के होल में इस तरीके से फंसा देना। ये देखिए मेरी, मैंने ये पहले से ही करके रखा है तो मुझे कभी भी दिक्कत नहीं होती है। ये देखिए यहाँ पे जो भी जिस तरीके के भी इयरिंग लेंगे ना, आपको किसी न किसी तरह का होल मिलेगा ही। आपको क्या ना, ये दूसरा इयरिंग जो है इस तरीके से होल में फंसा करके इसमें आप इसका स्टॉपर लगा दीजिए। अब आप कितना भी भीड़ में रख देंगे ना, आपको हमेशा ये पेयर में ही मिलेगा। ये देखिए मैंने अपने सारे इयरिंग को इस तरीके से करके रखा है, तो हमें कभी भी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता है। आशा करती हूँ ये टिप्स आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आ सकता है, यूज ज़रूर कीजिएगा। देखिए मेरे जो, मैं जो भी उठाऊंगी ना, मेरे सारे पेयर में मिलेंगे इस तरीके से। तो आप लोग भी ज़रूर कीजिए और अच्छा लगे तो एक लाइक भी ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। आशा करती हूँ टिप्स आपको यूजफुल लगा होगा। दोस्तों हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है अभी मांग टीका से अभी चल रहा है दोस्तों शादियों का मौसम, और शादियों का सीजन होने से हम सब लोग ज्वेलरी पसंद पहनना पसंद करते हैं, बट सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है मांग टीका के साथ। मांग टीका जो है हम लोग पहन तो लेते हैं, बट ये अपनी जगह पे टिके हुए नहीं रहते, कभी इस तरीके से अलट पलट हो जाते हैं, जिससे कि हमें बार बार सही करना पड़ता है। आज मैं आपको ऐसी टिप्स एंड tricks बता रही हूँ जिससे कि आपका काम तो बहुत आसान हो ही, साथ में आपको बाद में परेशानी भी नहीं होगी। आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है डबल साइडेड टेप, और आपको छोटी मात्रा में, जितनी बड़ी आपकी मांग टीका है ना, आपको उतनी मात्रा में लेना है, ज़्यादा बड़ी नहीं लेना है, इतना छोटा लेना कि आपको बाहर से दिखाई ना दे। अब क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है इस तरीके से आप लगा दीजिए, ठीक है। इस तरीके से लगाने के बाद अब आप जैसे ही पहनेंगे ना, ये आपका जो है आपको एक बार टिका लेंगे ना अपने माथे पे, तो यहाँ से टस और मस नहीं होगा, आराम से इसी तरीके से जो है ये चिपके रहेंगे और ये बिल्कुल भी गिरेंगे नहीं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको थोड़ा सा इस तरीके से दिखा दे रही हूँ। अब देखिए मैं इसे जो है एक मिनट मैं इसे फंसा के अच्छे से दिखा दें। अब यहाँ पे कितना भी आप हाथ अलट पलट कर लीजिए, ये बिल्कुल भी अपनी जगह से हटेगा नहीं और ऐसे ही चिपके रहेगा। तो कैसा लगा टिप्स एंड tricks आपको जरूर बताइएगा। आशा करती हूँ टिप्स आपको बहुत ही ज़्यादा काम आ सकता है, तो ये ट्राई ज़रूर कीजिएगा आप जब भी तैयार हो रहे हैं तो। दोस्तों हमारी आज की जो अगली टिप्स है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से सुई से रिलेटेड। सुई में धागा डालना हर किसी के लिए परेशानी लगता है और छोट ज़्यादातर बूढ़े बुजुर्ग होते हैं ना, उन्हें जो है सुई में धागे डालना बहुत ही ज़्यादा दिक्कत लगता है। दोस्तों आज मैं ऐसी टिप्स बता रही हूँ जिससे कि आपका काम तो ईजी होगा ही, साथ में आपको बहुत ही ईजी तरीके से आप डाल भी सकते हो, चाहे बड़े ही हो छोटे बुजुर्ग कोई भी आराम से जो है इसे डाल सकेंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है सुई धागे जो डालने हैं, धागे ले लिया है। अब आपको क्या करना है, आपके घर में जो भी आटे हैं ना, घर कीजिएगा इसके जो कॉर्नर है ना, इसे अच्छे से गोलाई दीजिएगा ताकि इसके आगे जो थोड़ा बहुत सन वगैरह रह जाते हैं ना, उससे हमें धागे डालने में परेशानी होती है। इसे अच्छे से कट कर लीजिए एंड then जो है आप इस पर इस तरीके से जो आपके घर में आटे हैं उसको आप इस पर लगा देना, ठीक है। अब क्या करना है दोस्तों, अब मैंने बताया था ना चक्कू से जो है मैं आपको सुई में धागे डालना बताऊंगी, तो इसे इस तरीके से रहने दीजिए एंड then आपको क्या करना है, थोड़े से जो है आटे जो है इस तरीके से आपको अपने चाकुओं पे रख लेनी है इस तरीके से। अब क्या करना है फ्रेंड्स, इसे जो मैंने यहाँ पे जिस कॉर्नर से हमें लगाना है उसको आप इस पे इस पे इस तरीके से आपको इसे सेट कर लेना है, ठीक है। दोस्तों इसे क्या करना है, देखिए यहाँ पे मैंने इसे आटा लगा दिया था। अब यहाँ पे जो है मैंने इसे थोड़ा सा इस तरीके से चिपका दिया है। अब चाकू में जो आपको धागा जो है ना पकड़ने की ज़रूरत, धागे को पकड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बुजुर्ग लोग को जल्दी दिखाई नहीं तो धागा पकड़ के नहीं लगा पाते। अब क्या करना है दोस्तों, अब यहाँ पे सुई ले जानी है आराम से जो है, ये देखिए आपने देखा होगा, ये देखिए मैं फिर से दिखा दे रही हूँ कितने अच्छे से ये चला जा रहा है धागे में, सुई में चला गया ना। अब क्या करना है, आप इसे पकड़ लीजिए दोनों के छोर को इस तरीके से। देखिए हमारे धागे जो है बिना हाथ लगाए जो है अपने सुई में चला गया। तो कैसा लगा ये टिप्स एंड tricks आप लोग बताइएगा ज़रूर। आशा करती हूँ ये टिप्स आपको अच्छे लगेंगे, यूजफुल लगे होंगे। तो इसी तरीके से दोस्तों आप जो है चावल से भी कर सकते हो। अगर आपके पास भात जो बने होते हैं ना, उसके जो कुछ दाने जो हैं इस तरीके से इसके कॉर्नर पे लगा देंगे ना, तो उससे भी आपका काम हो जाएगा। तो कैसा लगा ये टिप्स एंड tricks आप लोग जरूर बताइएगा। आशा करती हूँ ये टिप्स भी आप लोग को अच्छे लगे होंगे। तो मुझे उम्मीद है आज के सारे ही टिप्स एंड tricks आपको अच्छे लगे होंगे, यूजफुल लगे होंगे दोस्तों। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए आए हैं तो ज्वाइन भी कर लीजिएगा। हमारे चैनल पर ऐसे टिप्स एंड tricks आती रहती है। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना। Thanks for watching.